वेस्ट इंडीज की टीम में शामिल हुआ विश्व का सबसे विशाल काय क्रिकेटर लंबाई 6.5 फुट और वजन 140 किलो भारत के विरुद्ध टेस्ट सीरीज के लिए वेस्ट इंडीज की टीम की घोशना हो गई है क्रिस गेल को टेस्ट टीम से बाहर कर दिया गया है वेस्ट इंडीज की टीम में 6.5 फुट लंबे एवं 140 किलो से अधिक वजन वाले खिलाडी को शामिल किया गया है उसके खिलाडी का नाम रहकीन कौर नवाल है बतादे की भारत और वेस्ट इंडीज के बीच पहला टेस्ट मैच 22 अगस्ट को इंटीग्वा में खेला जाना है वेस्ट इंडीज की टेस्ट टीम में जगेह मिलने के बाद रहकीन कौर नवाल सुखियों में च्छाय हुए है उनकी लंबाई 6.5 चिंच चौर वजन 140 किलो के आसपास है रहकीन कौर नवाल को विश्व का सबसे विशाल काय क्रिकेटर बताया जा रहा है रहकीन कौर नवाल ने घरेलू क्रिकेट में काफी शांदार प्रदर्शन किया लेकिन फिटनेस की बजह से उनको जगह नहीं मिलती थी इस बार उनको टीम में जगह मिली है और वे भारतीय टीम के खिलाफ अपना डेबियू मैच खेल सकते हैं रहकीन कौर नवाल स्पिन गेंद बाजी के अतरिक्त अच्छी बल्ले बाजी भी कर लेते हैं उनको गगन चुम्बी छके लगाने के लिए जाना जाता है अब देखने वाली बात यह होगी कि भारत के विरुद्ध रहकीन कौर नवाल का प्रदर्शन कैसा रहता है यदि रहकीन कौर नवाल अच्छी बल्ले बाजी करते हैं तो टेस्ट मैच में हमें टीबीस का मज़ा मिल सकता है पच्पन प्रथम श्रणी मैचों की 97 पारियों में रहकीन कौर नवाल ने 2224 रन बनाये जिनमें उनका एक शतक और 13 अर्ध शतक शामिल है उन्होंने इस दोरान 54 कैच भी पकड़े उनकी फील्डिंग काफी अच्छी है हर कोई इस खिलाडी को खेलते हुए देखना चाहता है बतादे की भारत और वेस्ट इंडीज के बीच तीन वन नडे मैचों की सीरीज खेली डा रही है पहला वन नडे मैच बारिश की वजह से रद हो गया कल वन नडे सीरीज का दूसरा मुकाबला खेला जाना है